असलाम अलेकुम नाजरीन मैं हूँ अपका मिजबान अब्दिलमतीन सारी आज फिर से एक नई वीडियो नई जानकरी के साथ मैं हाजरे खिद्मत हूँ नाजरीन कराम आज का ये नियूज उन लोगों के लिए बहुत ही खास है जो लोग धर्म के नाम पर राजनिती करते हैं या फिर गंदी सोच रखते हैं जी हाँ आप लोगों ने नियूज वगेरे में तो देखी लिया होगा कि अभी 11 हिंदू अतंगवाद पगड़े गए हैं तो इस खबर को पूरे तफसीर में जानने के लिए वीडियों के आखरे तक बने रहेगा ताके मैं आपको अच्छी तरीके से सारी जानकारी को दे सकूँ के मीडिया ने ये सब नियूज क्यों छुपाया है और बड़े बड़े चैनल वालों ने इसे आम क्यों नहीं किया है अखबार के फ़स्ट पन्नों में इसे क्यों नहीं छापा या फिर अखबार में इसे छापा ही क्यों नहीं सिर्फ सोशल मीडिया के कुछ चैनल वालों ने इसे आम किया है कुछ छोटे टीवी चैनल वालों ने इसे आम किया है लेकिन बड़े बड़े चैनल जैसा के आज तक EVP News और दिगर चैनल है उन्होंने इस खबर को क्यों नहीं छापा क्यों नहीं इसे दिखाया पब्लिक में दुनिया को के ग्यारा आतंगवाद हिंदू पकड़े गए तो इस वीडियो में मैं पूरा कवर करूँगा उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है का अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिजे और बेल के घंटी को भी दबा लिजे ताके मैं जितनी भी वीडियो अप्लोड करूँ आप देखें सबसे पहले तो नाजरीन कराम 11 के 11 हिंदू आतंगवाद पकड़े गए हैं और इसे मीडिया में नहीं दिखाने का माइन मकसद ये है कि इन में से एक भी मुसल्मा नहीं था अगर इन 11 के 11 में से कोई एक मुसल्मान का नाम तक की होता तो ये फ़स्ट अखबार के फ़स्ट पन्नों में होता और आज तक एबी पी न्यूस के टीवी चैनल में सबसे पहले आता लेकिन इन बड़े बड़े चैनल वालों ने अभी तक इसे नहीं आम किया और सारे के सारे हिंदू थे तो ये मैं कहना चाहता हूँ कि जो जात और धर्म और मजहब के नाम से जो राज नितिक करते हैं वो कान खोल और आग फाड़ करके देख लें कि जितने भी पकड़े गहें सारे के सारे हिंदू थे मेरे कहने का साफ और सुथरी बात ये है साफ ये है कि आतंगवाद का कोई मजभ नहीं होता मजभ किसी को आतंगवाद नहीं बनाता चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान चाहे कोई भी पकड़ा जाये नियूज को आम करना चाहिए और चाहे देश से जो भी गद्दारी करे उसे कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए तो ताके नियूस तक पहुचे और वो आम करे और अगर नहीं भी करते हैं तो इस शोशल मुड्यक की ताक्ट से हमें इस नियूस को आगे फैलाना है कि आखिर इसे क्यों मीडिया ने टबोच लिया इसे क्यों नहीं आम किया या फिर इसे कड़ी सजा दी जाती है या नहीं यह मैं जब पुरा खुलासा होगा उसके बाद मैं फिर से इस वीडियो पर गुफ्तगू करूंगा तो नाजरीन गराम मुसल्मान कई बार पकड़े गए हैं मुझे पता है मैंने दो तिन बार ऐसा देखा है मैंने मेरी जितनी उम्र है उस हिसाब से मैंने दो तिन बार टीवी चैनल वालों से मैंने सुना हर देखा है कि आतंगवाद पकड़े गए तो दो तिन बार मेरे ख्याल से मुसलमान जब पकड़े गए थे तो टीवी चैनल वालों ने बड़े बड़े चैनल वालों ने कम से कम दस दिन तक इस नियूज को चलाय था कि मुसलमान आतंगवाद पकड़ा गया है लेकिन अभी सिर्फ एक दो दिन ही हुए हैं लेकिन इस नियूज को कोई नहीं आम कर रहा इन नियूज वालों ने बिल्कुल दबा के रख दिया है अभी सिर्फ यही हो रहा है कि शाहिन बाग में क्या हो रहा है मुसल्मान अभी रोड पर उतरा हैं मुसल्मानों को नागरिक्ता नहीं दी जाएगी तो ऐसा बिलकुल नहीं है जो यह सोचते हैं कि एनर्सी मुसल्मानों के उपर है तो यह मत सोचना कभी भी तुम्हें भी भागना पड़ सकता है अगर तुम NRC के समर्टक में रहे तो तो नाजरें गराम इस वीडियो को ज़्यादे सेदा शेयर कीजिए आम कीजिए ताके ये अंधी बहरी सरकार को पता चले कि आखिर मुसल्मान ही आतंगवाद नहीं होता आतंगवाद की कोई जात नहीं होती आतंगवाद जो देश से खेलना चाते हैं वो घदार हैं पाकिस्तान से मिली भगत लोग हैं और मधब से कोई तालुक नहीं है इन लोगों ने हमारे देश को खुखला करके रखा है सिर्फ और सिर्फ जात के नाम पर राजनिती करके तो इन लोगों तक ये पैगाम पहुंचा दीजिए और जएदे से जएदा इस वीडियो को आम कीजिए ताके इन गदारों को पता चल सके और कड़ी सी कड़ी इन गदारों को सजा दी जाए जो पकड़े गए हैं चाहिए कोई भी हो इन्हें सजा मिलनी चाहिए तो नाजरी कराम आज का ये नियूस बहुत है खास था मैंने बता दिया नाजरी कराम मिलूंगा फिर अगली वीडियो में तब तक के लिए इजाज़त देजिए अपने भाई अब्दिलमतीन को तब तक के लिए खुदा आफिस